हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल GyanVeer 71 में। इस वीडियो में हम 2017 से लेकर 2021 तक जितने भी टेट NON-MEDICAL के एग्ज़ाम हुए हैं उनके जीके पार्ट को डिस्कस करेंगे। ये टोटल 240 क्वेश्चन रहेंगे। ये वीडियो हेल्पफुल रहेगी आपके आने वाले टेट के एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि एक तो इन क्वेश्चंस में से कुछ क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं तथा दूसरा आपको पता चल जाता है कि कौन कौन से टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये टोटल 8 पेपर रहेंगे। सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम 2017 वाले टेट के एग्ज़ाम का जीके पार्ट। क्वेश्चन नंबर 31, शक्तियों के विभाजन का आशय किस प्रकार की सरकार से है? सही आंसर रहेगा बी, संघीय। 32, आनंद भवन का नाम डैश डैश से संबंधित है। करेक्ट आंसर रहेगा सी, जवाहरलाल नेहरू। 33, भारत के संसद भवन की परिकल्पना किसने की? अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की ए और बी दोनों ही इसके लिए सही आंसर रहेंगे, एडवियन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर। 34, निम्न में से क्या सीधे न्यायालयों को संबोधित नहीं होती है? करेक्ट आंसर रहेगा डी, FIR। 35, सात बहनों का क्षेत्र डैश डैश है। इसके लिए सही आंसर रहेगा वो रहेगा ए, उत्तर पूर्वीय राज्य। 36, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल डैश डैश वर्ष की आयु तक रहता है। Correct answer D, 65। Question number 37, Rashtrapati Bhavan में मुगल गार्डन्स निम्न में से किन बगीचों से प्रेरित हैं? करेक्ट आंसर रहेगा बी, शालीमार गार्डन्स। 38, लोकसभा के लिए प्रथम चुनाव इस दौरान हुआ। करेक्ट आंसर रहेगा सी, 1951 1952 में। 39, संविधान में मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? तो ये जो संविधान में मौलिक कर्तव्य है, करेक्ट आंसर रहेगा डी, ये लिए गए हैं पूर्वकालीन सोवियत संघ से। क्वेश्चन नंबर 40, संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत किस राज्य को विशेष दर्जा प्रदान किया गया है? ये पेपर हुआ था 2018 में। 2019 में जो है ये धारा 370 खत्म कर दी गई है। अब जो ये जम्मू कश्मीर है इसको भी केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है।
तो इसमें टोटली अब चेंज हो चुका है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 41, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा ये नेपाल में। 42, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। करेक्ट आंसर रहेगा ए मोहम्मद बिन कासिम। 43, लक्षद्वीप द्वीप समूह कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा ए अरब सागर। 44, निम्न में से कौन भारत का मशालों का बाग नाम से जाना जाता है? सही आंसर रहेगा इसके लिए ए केरल। 45, सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है। सही आंसर रहेगा बी सिक्किम। 46, निम्नलिखित में से कौन सा कथन त्रिशंकु संसद की व्याख्या है? सही आंसर रहेगा ए ऐसी संसद जिसमें किसी भी दल को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं है। 47, उच्चतम न्यायालय निम्न में से कौन सी शक्ति का उपयोग किया जाता है? सही आंसर रहेगा बी न्यायिक पुनरीक्षण। 48, भारत के ग्रांड ओल्ड मैन के रूप में निम्न में से कौन सा जाना जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी दादा भाई नौरोजी। 49, डायलिसिस का प्रयोग उन मरीजों के लिए किया जाता है जिनको, सही आंसर रहेगा ए गुर्दे की तकलीफ हो। 50, भारत और पाकिस्तान के बीच डैश डैश सीमांकन किसके द्वारा किया गया था? सर सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा। Correct answer B sir Cyril Radcliffe के द्वारा। एपिसेंटर शब्द किससे संबंधित है? सही आंसर रहेगा इसके लिए ए भूकंप से। अगला क्वेश्चन 52, निम्न किस जिले में महाराणा प्रताप सागर जलाशय स्थित है? सही आंसर रहेगा डी कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन 53, हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? Correct answer A Hamirpur. 54, निम्न किस जिले में साक्षरता दर न्यूनतम है? सही आंसर रहेगा बी चंबा में। 55, करचम वांगतू जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? करेक्ट आंसर रहेगा बी सतलुज नदी पे। 56, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो जनगणना 2011 के अनुसार जो जनसंख्या घनत्व है वो है 123, 123। 57, मणिकर्ण का कलम जल स्रोत किस नदी के किनारे स्थित है? सही आंसर रहेगा बी पार्वती। 58, महमूद गजनी ने नगरकोट कांगड़ा को किस ईस्वी सन में लूटा था? सही आंसर रहेगा ए 1009 AD में। 59, हिमाचल प्रदेश फ्रंटियर गांधी के रूप में कौन सा जाना जाता है? तो ये जो फ्रंटियर गांधी के नाम से जाने जाते हैं, करेक्ट आंसर रहेगा बी भज्जू राम। 60, महान क्रांतिकारी श्री यशपाल किस जिले से संबंधित है? सही आंसर रहेगा ए हमीरपुर से।
ये वाला जीके पोर्शन रहेगा 2018 वाले टेट के एग्जाम से। क्वेश्चन नंबर 31, विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए डी 21 जून। 32, सारस क्या है? करेक्ट आंसर रहेगा बी एयरक्राफ्ट। 33, गारो जनजाति भारत के किस राज्य में संबंधित है? तो ये जो गारो जनजाति है ये भारत के मेघालय राज्य से संबंधित है। 34, पंचवर्षीय योजना का विचार भारत ने किस देश से लिया? सही आंसर रहेगा इसके लिए बी पूर्व यूएसएसआर। 35, वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो जितने भी ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, ये जब ये पेपर हुआ था 2018 में तब जो है इसका सही आंसर कुछ और था, परंतु अब जो है वर्तमान के ही पूछे जाते हैं हमेशा, तो वो है जस्टिस रमना, जो कि 48th number के जो हैं वो मुख्य न्यायाधीश हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो आपने जो है ये याद रखना है कि अब की जो बात की जाएगी तब है जस्टिस रमना। 36, कोलार स्वर्ण खदान भारत के किस राज्य में है? करेक्ट आंसर रहेगा ए कर्नाटक। 37, लिस्बन किस देश की राजधानी है? सही आंसर रहेगा सी पुर्तगाल। 38, हिमा दास का संबंध किस खेल से है? करेक्ट आंसर ए दौड़ से। 39, गुरु का लाहौर कहाँ स्थित है? तो गुरु का लाहौर जो है वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। Correct answer D. 40, Himachal Pradesh में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? राज्यसभा की हैं 3। करेक्ट आंसर ए 3। अगर लोकसभा की पूछे जाए तो वो रहेंगी 4। 41, लोसर क्या है? तो जितने भी यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं वैसे लोसर जो है ये त्यौहार का नाम है और ये जो है एक गांव का नाम भी है, तो त्यौहार इन्होंने यहाँ पे नहीं दिया गया था, तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा गांव का नेम, क्योंकि वैसे इन्होंने यहाँ पे मेला दिया है, नदी दिया है, दर्रा दिया है, जबकि ये जो है एक त्यौहार है लोसर। तो अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की इसका सही आंसर जो है वो गांव का नाम ही दिया गया है। 42, आंध्र जल विद्युत किस जिले में स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा ए शिमला में। 43, अंगा चुबा क्या है? सही आंसर रहेगा ए वस्त्र। 44, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? Correct answer D Charles Darwin ने। 45, निम्न में से किस मुगल शासक ने पुनः जजिया कर लगाया?
तो ये जो पुनः जाजिया जो लगाया गया था, करेक्ट आंसर रहेगा बी औरंगजेब के द्वारा। 46 रणजीत सिंह किस सिख मिसल से संबंधित थे? करेक्ट आंसर रहेगा बी सुकरचकिया। 47 अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर जो इसके लिए रहेगा वो रहेगा बी हेग। 48 किस गुप्त वंशीय राजा को नेपोलियन के नाम से जाना जाता है? Right answer B Samudragupta. 49 Anand Math के लेखक कौन था? करेक्ट आंसर रहेगा सी बंकिम चंद्र चटर्जी। 50 हिमाचल प्रदेश में स्थित सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सही आंसर रहेगा इसके लिए बी शिला। अगला क्वेश्चन रहेगा 51 Himachal Pradesh police training centre कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा डी ड्रोह में। 52 किस सिख गुरु ने अमृतसर शहर की स्थापना की? सही आंसर रहेगा बी गुरु रामदास जी ने। 53 बिनवा जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर रहेगा बी कांगड़ा में। 54 विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? इसके लिए सही आंसर रहेगा बी 11 जुलाई को। 55 असम का प्रसिद्ध अभयारण्य काजीरंगा किसके लिए प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर रहेगा ए गैंडों के लिए। 56 भारत में लिटिल ल्हासा के रूप में कौन सा स्थान जाना जाता है? सही आंसर रहेगा बी धर्मशाला। 57 कौन सी नदी का संस्कृत नाम विपाशा है? करेक्ट आंसर रहेगा ए ब्यास। 58 झांझर किस जिले का प्रसिद्ध नृत्य है? सही आंसर रहेगा ए चंबा का। 59 हिमाचल प्रदेश में सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? करेक्ट आंसर रहेगा बी वो है शैनन जोगिंदर नगर में। 60 जातक कथाएं मुख्यतः लिखी गई हैं। करेक्ट आंसर रहेगा सी पाली में। अब डिस्कस करेंगे जून 2019 वाले टेट के एग्जाम का GK part. Question number 31 coffee का मुख्य उत्पादक देश है। करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए सी ब्राजील। 32 कौन सा जीव स्वाद का पता टांगों से लगाता है? करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए बी तितली। 33 बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था? सही आंसर रहेगा इसके लिए बी जवाहरलाल नेहरू। 34 विश्व के सबसे ऊंचे गांव का नाम बताइए। तो ये वाला जो पेपर हुआ है ये हुआ है 2019 में। अब जो विश्व का सबसे ऊंचा जो गांव है वो है कॉमिक।
तो आपने जो है ये याद रखना है कि विश्व के सबसे ऊंचे गांव का नाम जो है वो कॉमिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 35, सुमन रावत को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर रहेगा डी, अर्जुन पुरस्कार और परशुराम पुरस्कार दोनों से। 36, क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व का कौन सा देश है? करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी, सातवां। 37, मलेरिया की दवाई कौन सी पेड़ की छाल से बनाई जाती है? करेक्ट आंसर रहेगा ए, सिनकोना। अगला क्वेश्चन 38, हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा में भूकंप कब आया था? इसके लिए सही आंसर रहेगा वो रहेगा बी, 4 अप्रैल 1905 में। 39, गुरु नानक देव के जन्म स्थान का नाम क्या है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, तलवंडी। 40, जंगल बुक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर रहेगा ए, रुडयार्ड किपलिंग। 41, पृथ्वी एक घंटे में अपने अक्ष पर कितना घूमती है? तो करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए सी, एक मिनट, सी 15 डिग्री। 42, भाखड़ा बांध की ऊंचाई डैश डैश है। करेक्ट आंसर रहेगा बी, 226 मीटर। 43, दुनिया का सबसे नमकीन सागर कौन सा है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, मृत सागर। 44, ऋग्वेद में प्रार्थनाओं को डैश डैश कहा जाता है। करेक्ट आंसर रहेगा ए, सूक्त। 45, केसर सागा किसका धर्म ग्रंथ है? सही आंसर रहेगा सी, तिब्बत। 46, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो इसके लिए सही आंसर रहेगा ए, 2 दिसंबर 1984 में। 47, नीला ग्रह किसे कहते हैं? करेक्ट आंसर रहेगा बी, पृथ्वी को। करेक्ट आंसर बी, पृथ्वी। 48, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो वो है नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन 49, हरा रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, नीला और पीला। 50, ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर का दर्जा किसने दिया? Correct answer A, UNESCO. 51, तैरते हुए टापुओं की झील है। सही आंसर रहेगा डी, रिवालसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन 52, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई? सही आंसर रहेगा बी 24 अक्टूबर 1945 में। 53, मिलान कीजिए राज्य और अभयारण्य इन्होंने यहाँ पे दिए गए हैं, तो इसके लिए करेक्ट आंसर रहेगा सी। तो असम में जो रहेंगे उसके साथ अटैच रहेगा सेकंड मानस और काजीरंगा। नेक्स्ट रहेगा गुजरात, ये रिलेट करेगा गिर से। गुजरात में जो है वो गिर अभयारण्य है और उत्तराखंड में है Jim Corbett. Correct answer C. 54, पौधा ना बनने तक बीजन का भोजन कहाँ संचित होता है? तो पौधा ना बनने तक बीज का भोजन जो है करेक्ट आंसर रहेगा ए, बीज पत्थर में संचित होता है। 55, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, मावसिनराम। 56, पृथ्वी की सतह का कितना भाग जल से ढका है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, 3/4। 57, विश्व के सबसे बड़े रेगिस्तान का नाम बताइए। सही आंसर ए, सहारा मरुस्थल। 58, मानचित्र में पानी को दर्शाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, नीला। 59, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए। करेक्ट आंसर रहेगा A, Bachendri Pal. Next question last इसका जून 2019 में जो टेट हुआ है उसका ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा जीके पार्ट का। सुंदरलाल बहुगुणा ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? करेक्ट आंसर रहेगा सी, चिपको आंदोलन। अब हम डिस्कस करेंगे November 2019 वाले टेट के एग्जाम का GK part. Question number 61, बोल ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया? करेक्ट आंसर रहेगा बी, गूगल। 62, विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। करेक्ट आंसर रहेगा डी, 4 फरवरी को। 63, वर्ष 2019 में प्रस्तावित महिला क्रिकेट विश्व कप आयोजन किस देश में होगा? तो उस टाइम ये करंट का क्वेश्चन था, इसके लिए सही आंसर रहेगा ए, न्यूजीलैंड। 64, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। करेक्ट आंसर रहेगा बी, कैनबरा। 65, सौर सिंचाई योजना के लिए वित्त वर्ष 2019-20 में कितने बजट का प्रावधान किया गया है? ये भी उस टाइम जो है वो करंट का क्वेश्चन था। करेक्ट आंसर रहेगा डी, 30 करोड़। 66, दूध से मक्खन निकालने की विधि कौन सी है? करेक्ट आंसर डी, अपकेंद्रण। 67, नाबार्ड क्या है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, एक बैंक। 68, त्रिगर्त दो भागों में बंटा हुआ था, एक नगरकोट और तथा दूसरा।
तो दूसरा है जालंधर। 69 संविधान के डैश डैश अनुच्छेद की अनुरूपता से राष्ट्रपति को पद से निष्कासित किया जा सकता है। तो वो है करेक्ट आंसर सी 61। 70 रमणीय गांव मलाना का सर्वमान्य शासक कौन है? सही आंसर रहेगा ए जामलू। 71 मिंजर मेला चंबा जिले में मनाया जाने वाला महत्वपूर्ण मेला है। मिंजर किसके लिए निरूपित किया गया है? करेक्ट आंसर रहेगा डी मक्की के फूल के लिए। 72 अटल न्यू इंडिया चैलेंज कार्यक्रम लागू किया गया था। तो वो किया गया था, करेक्ट आंसर रहेगा सी 26 अप्रैल 2018, 26 अप्रैल 2018 को। 73 किस वर्ष ईसा मसीह को सूल पर चढ़ाया गया था? करेक्ट आंसर रहेगा ए 33 AD में। 74 हिमाचल प्रदेश में बृकुला देवी का मंदिर कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा ए उदयपुर। 75 रिवालसर में किस बौद्ध भिक्षु का जन्म हुआ था? तो वो हुआ था, करेक्ट आंसर रहेगा सी पद्म संभव। 76 माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज के लेखक कौन है? सही आंसर रहेगा बी ममता बनर्जी। 77 भाई दो ना पाई निम्न में से किस आंदोलन का विस्तार था? तो सही आंसर रहेगा इसके लिए बी सविनय अवज्ञा आंदोलन। 78 हॉर्नबिल उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? वो रहेगा नागालैंड। 79 दमदमा साहिब गुरुद्वारा किसी की स्मृति में बनाया गया था? किसकी? दमदमा साहिब गुरुद्वारा किसकी स्मृति में बनाया गया था? करेक्ट आंसर रहेगा डी गुरु गोविंद सिंह। 80 निम्न में से किस देश ने औरतों को ड्राइविंग करने पर रोक को जून 2018 से हटा दिया गया था? तो वो हटाया था सऊदी अरब ने। 81 कौन सा पहाड़ी दर्रा हिमाचल प्रदेश के मंडी और कुल्लू जिलों को जोड़ता है? करेक्ट आंसर रहेगा सी तुलसी। 82 सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर रहेगा डी लाहौल स्पीति। 83 भारत की सबसे बड़ी प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो वो है अरावली। 84 न्यूरोलॉजी अध्ययन है। करेक्ट आंसर रहेगा डी स्नायु तंत्र का। 85 2001 से 2011 के दशक में हिमाचल प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या वृद्धि दर सबसे अधिक दर्ज की गई है? तो वो है Una. Correct answer B. 86 Himachal Pradesh विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन है? करेक्ट आंसर रहेगा सी हंसराज।
87, शिमला में दूरदर्शन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया है? सही आंसर रहेगा डी, अंबेडकर चौक, चौड़ा मैदान, शिमला। 88, हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश कब बना? आंसर रहेगा बी, 1 नवंबर 1956 में। 89, अजय ठाकुर तथा प्रियंका नेगी किस खेल से संबंधित है? सही आंसर रहेगा सी, कबड्डी। 90, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2019 की थीम क्या था? तो उस टाइम था think equal, build smart, innovate for change. पर अब आपका पेपर होगा जून जुलाई 2022 में। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल मनाया जाता है 8 मार्च को, तो तब तक जो है वो 2022 वाला भी हो जाएगा। तो आपसे उस टाइम थीम पूछी जाएगी 2022 की, या फिर हो सकता है कि 2021 की पूछ ली जाए। तो आपने उस टाइम के लिए 2021 की और 2022 की याद करनी है जब अभी आगे आपका टेट होगा। अब डिस्कस करेंगे जून 2020 वाले टेट के एग्ज़ाम का जीके पार्ट। 121, 2019 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसने जीता? तो उस टाइम जीता था पीटर हांडके ने। पर अब जो आपसे पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा 2021 का, तो वो जीता है अब्दुल रज़ाक गुरनाह ने। अब्दुल रज़ाक गुरनाह ने 2021 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार जीता है। 122, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के प्रथम उपराज्यपाल की शपथ किसने ली? करेक्ट आंसर रहेगा ये राधाकृष्ण माथुर ने। 123, भारत के वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? वो हैं Ajit Doval. Correct answer B. Next question, Arya Samaj के संस्थापक कौन थे? तो आर्य समाज के संस्थापक हैं स्वामी दयानंद। अगला क्वेश्चन 125, भोपाल गैस त्रासदी के समय किस गैस का रिसाव हुआ था? सही answer D, methyl isocyanate. 126, Tawang बौद्ध मठ भारत के किस राज्य में स्थित है? सही आंसर रहेगा बी, अरुणाचल प्रदेश। 127, एशियन विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? करेक्ट आंसर रहेगा ए, मनीला में। 128, दिल्ली के चांदनी चौक में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने का अद्भुत साहसिक कार्य को किसने अंजाम दिया था? तो दिल्ली के चांदनी चौक में लॉर्ड हार्डिंग पर जिन्होंने बम फेंका था वो थे रास बिहारी बोस। 129, डेमोग्राफी ज्ञान की किस शाखा का नाम है? वो है जनसंख्या का अध्ययन। 130, चंद्रमा की रोशनी को धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है? वो लगते हैं, करेक्ट आंसर रहेगा ए, 1.3 सेकेंड। 131, भारतीय संविधान के संशोधन की प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रेरित है? सही आंसर रहेगा सी, दक्षिण अफ्रीका। 132, विधानसभा चुनावों में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के प्रयोग की शुरुआत कब से हुई? 1998 में, 1998 में।
133, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस स्थान पर अवस्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा ए लश्कर ग्वालियर में। 134, किस वर्ष में मद्रास का नाम परिवर्तन कर चेन्नई के रूप में हुआ? करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए जितने भी ऑप्शन यहाँ पे दिए गए थे अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की वो कोई भी इसके लिए सही आंसर नहीं था। तो इस क्वेश्चन के लिए सभी को एक एक मार्क्स मिला था। ये हुआ था 17 जुलाई 1996 में। 1996 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 135, नीली क्रांति किससे संबंधित है? करेक्ट आंसर ए मत्स्य पालन। 136, जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को ऋण देती है उसे कहते हैं। तो अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की सभी को इसका भी एक एक मार्क्स जो है वो मिला था, क्योंकि कोई भी ऑप्शन इसमें से सही नहीं था। 137, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के गैर स्थायी सदस्यों का चयन कितने समय के लिए होता है? करेक्ट आंसर रहेगा ए 2 वर्ष। हमने अपने इसी चैनल पे 30 क्लासेस जीके की डाली हैं, वहाँ पे पूरा बताया है। डेली के हम वहाँ पे 20-20 क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते थे। तो वहाँ पे जैसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है तो इसके बारे में पूरा बताया गया है कि कितने इसके स्थायी सदस्य हैं, कितने जो है अस्थायी सदस्य हैं, कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं। तो जिसने वो वीडियो देखनी हो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाए, आपको वो जीके की 30 क्लासेस मिल जाएंगे। वहाँ पे ये सारे पेपर डिस्कस किए गए हैं, परंतु यहाँ पे ऐसे मैं सीधा इनका आंसर ही बता रही हूँ। वहाँ पे मैंने पूरा इनके बारे में बताया है, जहाँ से मेरे को लगा है कि इस क्वेश्चन से एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी ऐसे निकलते हैं, इस टॉपिक से एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनते हैं। तो आप वहाँ जाके उन 30 क्लासेस को देख सकते हो। आप हमारे चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ की क्लासेस जो है वो भी देख सकते हो। 138, निम्नलिखित में से किसे पाश्चात्य चिकित्सा का जनक माना जाता है? हिप्पोक्रेटिस को। Correct answer C. 139, चंदन काष्ठ के लिए कौन सा राज्य विख्यात है? करेक्ट आंसर रहेगा ए कर्नाटक। 140, संविधानता संघर्ष के दौरान भारत कोकिला के अभियान से किसे संबोधित किया जाता था? तो करेक्ट आंसर रहेगा बी सरोजिनी नायडू को स्वाधीनता संघर्ष के दौरान भारत कोकिला के अभिधान से नवाजा जाता था। 141, मरणोपरांत भारत रत्न सम्मान से सर्वप्रथम किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर रहेगा सी लाल बहादुर शास्त्री जी को। 142, फलों को पकाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग होता है? करेक्ट आंसर रहेगा डी एथिलीन का। 143, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आत्मकथा का शीर्षक है। करेक्ट आंसर रहेगा ए एन इंडियन पिलग्रिम।
144, रघुनाथ जी की मूर्ति अयोध्या से कुल्लू कौन लाए? सही आंसर रहेगा डी दामोदर दास। 145, 1957 में गठित क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष कौन थे? वो थे ठाकुर करम सिंह। 146, एशिया का सबसे बड़ा मछली प्रजनन केंद्र कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा सी दियोली। 147, कुल्लू देश की कहानी नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर रहेगा सी लालचंद्र पार्थी ने। ये कि कौन सी बुक्स किसके द्वारा लिखी गई है, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है कि कुल्लू देश की कहानी किसने लिखी है। ऐसा नहीं टैट में ही और पेपरों में भी जो है ये क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ये क्वेश्चन मैंने मैक्सिमम बहुत से पेपरों में देखा है। तो ये लिखी गई थी लालचंद प्रार्थी के द्वारा। 148, शिमला ब्रिटिश राज की ग्रीष्मकालीन राजधानी किस वर्ष बनी? करेक्ट आंसर रहेगा ये 1864 में। 149, अमृता शेरगिल कौन थी? करेक्ट आंसर रहेगा डी चित्रकार। 150, भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान कहाँ अवस्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा सी शिमला में। ये वाला जीके पोर्शन रहेगा November 2020 वाले टेट के पेपर से। 121, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? करेक्ट आंसर रहेगा ए केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन। 122, जनगणना प्रत्येक डैश डैश वर्षों के बाद आयोजित की जाती है। सही आंसर रहेगा डी 10। 123, नाथला दर्रा किस राज्य में है? ये है सिक्किम में। 124, भारत में प्रथम शेयर बाजार कहाँ स्थापित हुआ था? करेक्ट आंसर रहेगा ए मुंबई में। अगला क्वेश्चन 125, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? सही आंसर बी 1935 में। 126, ऑटोमोबाइल निकास का सबसे अधिक खतरनाक धातु प्रदूषक है। सही आंसर रहेगा बी लेड। 127, अनु रानी किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर रहेगा ए भाला फेंक से। 128, उहुल जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर रहेगा सी डिस्ट्रिक्ट मंडी में। 129, कपड़े धोने वाली मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? सही आंसर बी अपकेंद्रीकरण। 130, नाखून पॉलिश करने वाले द्रव में क्या होता है? उसमें होता है एसीटोन। सही आंसर बी। 131, ब्रिक्स में सम्मिलित हैं। करेक्ट आंसर रहेगा ए ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका।
132, Bharat में पंचायती राज तंत्र का जनक किसे माना जाता है? सही आंसर रहेगा डी बलवंत राय मेहता को। 133, संकल्प परियोजना किसके उन्मूलन से संबंधित है? सही आंसर रहेगा ए एड्स के। 134, दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क किस वर्ष गठित किया गया? सही आंसर रहेगा सी 1985 में। 135, भारत में भाषाई आधार पर पुनर्गठित होने वाला प्रथम राज्य था। सही आंसर रहेगा बी, ये था आंध्र प्रदेश। 136, Rising Himachal global investors meet 2019 की ब्रांड एम्बेसडर थी। करेक्ट आंसर रहेगा सी यामी गौतम। 137, हिमाचल प्रदेश में सिंबलबरा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? करेक्ट आंसर बी सिरमौर में। अगला क्वेश्चन, कुफरी जीवन और कुफरी ज्योति दो प्रसिद्ध किस्में हैं। बहुत ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पहले भी पूछ लिया गया है अलग अलग एग्जाम में। करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए बी आलू की। तो आपने ये क्वेश्चन जो है वो अवश्य याद करना है कि ये दोनों जो है वो किसकी किस्में हैं, क्योंकि हो सकता है किसी अन्य एग्जाम में या टेट में ही फिर से पूछ लिया जाए। 139, रूपिन घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सही आंसर रहेगा बी किन्नौर में। 140, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर क्या है? सही आंसर रहेगा ए, वो है 1100। 141, भारत में सबसे अधिक वन आवरण वाला राज्य कौन सा है? करेक्ट आंसर रहेगा बी मध्य प्रदेश। 142, निम्नलिखित में से विश्व का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक कौन सा है? तो वो है ब्राजील, जो है वो विश्व का सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक देश है। 143, भोपाल गैस त्रासदी केस में किस गैस का रिसाव हुआ था? करेक्ट आंसर रहेगा इसके लिए सी मिथाइल आइसोसाइनेट। 144, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? करेक्ट आंसर रहेगा ए विटामिन ए की। अगला क्वेश्चन 145, यूएसए की सिलिकॉन घाटी किसके लिए प्रसिद्ध है? करेक्ट आंसर रहेगा ए इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। 146, रावी नदी का वैदिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर रहेगा ए पुरुषनी। 147, कुल्लू एंड लाहौल पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर रहेगा डी CG Bruce.
148, वर्तमान में कौन श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं? करेक्ट आंसर रहेगा ए गोतबया राजपक्षे। 149, विश्व का सबसे गहरा ट्रेंच है, तो वो है मरियाना ट्रेंच। 150, अदरक के उत्पादन में हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला शीर्ष पर है? तो इनमें से जो जिला शीर्ष पर है करेक्ट आंसर रहेगा बी सिरमौर। अब ये वाला जीके पोर्शन रहेगा जून 2021 वाले HP TET के एग्जाम से। 121, सबसे पहले पंचायती राज किस राज्य में शुरू हुआ? करेक्ट आंसर रहेगा डी राजस्थान में। क्वेश्चन नंबर 122, मुंशी प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या था? करेक्ट आंसर रहेगा सी धनपत राय श्रीवास्तव। 123, भारतीय मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से कितना आगे है? इसके लिए सही आंसर रहेगा सी 5.5 घंटे। 124, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? इसके लिए करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा सी वुल्लर झील। 125, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा ए विशाखापट्टनम। 126, कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग शेरशाह सूरी मार्ग के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा ए NH1। 127, राष्ट्रीय सेवा आयोग का आदर्श वाक्य क्या है? राइट आंसर रहेगा A not me but you. 128, Bharat में किन के जन्मदिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा बी स्वामी विवेकानंद। 129, उस नेता का नाम बताएं जिनकी मृत्यु साइमन कमीशन का विरोध करते हुई। करेक्ट आंसर रहेगा बी लाला लाजपत राय। 130, भारत ने प्रथम बार ओलंपिक खेलों में हिस्सा कब लिया? करेक्ट आंसर रहेगा ए 1900 ईस्वी में, 1900। 131, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं की सूची शामिल है? करेक्ट आंसर रहेगा डी 8वीं। 132, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? सही आंसर रहेगा इसके लिए बी भारत रत्न। 133, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? ये हुई थी 1995 में, 1995 में। 134, कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाती है? करेक्ट आंसर रहेगा ए, लीवर। 135 संसद के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? सही आंसर रहेगा बी, लोकसभा अध्यक्ष। 136 वायुमंडल में सबसे अधिक दुर्लभ गैस है। जितने भी आंसर यहाँ पे हम आपको बता रहे हैं वो अकॉर्डिंग टू फाइनल आंसर की रहेंगे। करेक्ट आंसर रहेगा सी, जीनॉन। 137 राष्ट्रीय आपदा प्रबंध प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं। करेक्ट आंसर रहेगा बी, प्रधानमंत्री। 138 भारत में पहली बार किस वर्ष चुनाव में नोटा विकल्प का प्रयोग हुआ था? सही आंसर रहेगा सी, 2013 ईस्वी में। 139 भारत की सिलिकॉन वैली किस शहर को जाना जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा डी, बंगलुरु को। 140 कशोल गर्म पानी का चश्मा हिमाचल प्रदेश में किस जिले में है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, कुल्लू में। 141 नबाही देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, सरकाघाट में, जो कि है मंडी में, सरकाघाट। 142 नरसिंह टिब्बा चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? करेक्ट आंसर रहेगा डी, चंबा में। 143 निक्का चित्रकार किस रियासत के दरबार से जुड़ा था? सही आंसर रहेगा ए, चंबा। 144 गंगी और महुआ, कहीं पे इसे मोहना लिखा होता है, लोकगीत किस क्षेत्र से जुड़ा है? तो सही आंसर जो इसके लिए रहेगा वो रहेगा डी, बिलासपुर। 145 शिमला के निकट किस स्थान पर गोरखपुर है? करेक्ट आंसर रहेगा बी, नालदेहरा। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है। 146 अंकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर किस देश में है? करेक्ट आंसर रहेगा डी, कंबोडिया में। 147 चोला और डोरा निम्न में से किस जनजातियों का पारंपरिक परिधान है? करेक्ट आंसर रहेगा सी, गद्दी। 148 हिमालय की अजंता के नाम से कौन सा जाना जाता है? तो वो रहेगा ताबो मठ। इसे जो है हिमालय के अजंता के नाम से जाना जाता है। 149 सत्याग्रह का सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व क्या था? करेक्ट आंसर रहेगा बी, अहिंसा। 150 महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम कहाँ सत्याग्रह किया? वो किया था चंपारण में।
अब ये वाला जीके पार्ट रहेगा November 2021 वाले टेट के एग्जाम से। 121, महिला एवं शिशु विकास मंत्रालय में चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर क्या है? सही आंसर रहेगा ए 1098। 122, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का अध्यक्ष वर्तमान में कौन है? करेक्ट आंसर रहेगा बी अशोक कुमार गुप्ता। 123, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? करेक्ट आंसर रहेगा बी 1995 में। 124, विश्व डाक दिवस 2021 की थीम क्या थी? करेक्ट आंसर रहेगा C innovate to recover. 125, Oscar पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय फिल्म कौन सी थी? सही आंसर रहेगा सी गांधी। 126, वैदिक काल में किस नदी को पुरुषनी के नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर रहेगा सी रावी को। 127, दरन घाटी अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? सही आंसर रहेगा बी शिमला। 128, हिमाचल प्रदेश में जनमंच कार्यक्रम कब आरंभ हुआ था? सही आंसर रहेगा बी 3 जून 2018 को। 129, चंबा में रंगमहल का शिलान्यास किसने किया? सही आंसर रहेगा सी उमेद सिंह। 130, उदयपुर का पुराना नाम क्या था? सही आंसर रहेगा ए मरकुल। 131, क्योटो प्रोटोकॉल किस वर्ष में लागू हुआ? करेक्ट आंसर रहेगा सी 1997 में। 132, भारत के प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? सही आंसर रहेगा ए वी वी गिरी। 133, मानव शरीर में निर्जलीकरण किसकी कमी के कारण होता है? करेक्ट आंसर रहेगा डी पानी। 134, विजय केलकर कमेटी की रिपोर्ट किससे संबंधित है? सही आंसर रहेगा सी कर सुधार से। 135, विश्व में अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन जो है आपने अच्छे से याद कर लेना है कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस हर साल जो है वो 8 सितंबर को मनाया जाता है। 136, दीनदयाल बंदरगाह कहाँ अवस्थित है? सही आंसर रहेगा बी गुजरात में। 137, अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? सही आंसर रहेगा सी नर्मदा। 138, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार भारत रत्न और निशान ए पाकिस्तान दोनों प्राप्त किया? सही आंसर रहेगा सी मोरारजी देसाई ने।
139, गरीबी हटाओ का हन किस पंचवर्षीय योजना में सम्मिलित किया गया था? सही आंसर रहेगा बी पांचवीं। 140, गांधी जी के दांडी मार्च के समय भारत का वायसराय कौन था? Correct answer A Lord Irwin. 141, इनमें से किसे भारत की मिसाइल लेडी के नाम से जाना जाता है? Correct answer A doctor Tessy Thomas. 142, Nagarjuna Sagar परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? सही आंसर रहेगा बी कृष्णा। 143, NCC का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा बी नई दिल्ली। 144, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है? सही आंसर रहेगा सी आर्टिकल 360। 145, भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु है? करेक्ट आंसर सी 35 वर्ष। 146, तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा धर्मशाला कब आए? करेक्ट आंसर रहेगा सी 1959 में। 147, हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? सही आंसर रहेगा ए 25 जनवरी 1971 में। 148, हिमाचल प्रदेश में युद्ध संग्रहालय कहाँ है? सही आंसर रहेगा डी धर्मशाला। 149, हिमाचल प्रदेश अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा अधिनियम किस वर्ष में लागू किया गया? सही आंसर रहेगा सी 1953 में। 150, कामरूनाग झील मंडी जिले के किस तहसील में है? सही आंसर रहेगा ए चचोट। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये टोटल हमने इस वीडियो में 8 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। 2017 से लेकर 2021 तक, November 2021 तक जितने भी ये टेट NON-MEDICAL के एग्ज़ाम हुए थे उनके सारे के सारे जीके पार्ट हमने यहाँ पे डिस्कस कर दिए हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।